नमस्कार दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में एक और Portfolio को हम चेकआउट करने वाले हैं। तो जिनका ये Portfolio है तो ये एक NRI है जिन्होंने अक्टूबर 2021 से इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया है, जब मार्केट ऑल टाइम हाई पे था। Then इन्होंने बताया कि ये अनादर 30 लाख का इन्वेस्टमेंट करेंगे नेक्स्ट दो साल के अंदर जो मार्केट लीडर वाले कंपनीज है, like Bajaj Finance, Asian Paint, Polycab, LTI, Avenue Supermart, Titan, ICICI. तो इन कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करना चाहते, सारे अच्छे एंड स्ट्रॉन्ग कंपनीज है। एंड अपने Portfolio को आठ साल के लिए होल्ड करेंगे। एंड लास्ट एक साल में कोई रिटर्न इनको मिला नहीं है, क्योंकि हमको भी पता है कि लास्ट एक साल से बाजार काफ़ी वोलाटाइल है। तो चलिए दोस्तों अभी देख लेते हैं कि कैसा Portfolio इन्होंने बनाया है, कैसे Portfolio को और भी बेटर बनाया जा सकता है। सो, इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है twenty eight lakh eighty three thousand का एंड करेंटली Portfolio का वैल्यू है twenty eight lakh seventy three thousand का। तो थोड़ा सा प्रॉफिट हो रहा है दस हज़ार का and twenty nine stocks total इनके Portfolio में है। तो सबसे पहला जो कंपनी इनके पास है तो ये है वीबीएल, जहाँ पे टोटल 146 शेयर इनके पास है 597 के लेवल पे। 73% का काफ़ी बड़ा प्रॉफिट है। इतने का इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है एंड अभी वो इन्वेस्टमेंट का जो वैल्यू है वो डेढ़ लाख के ऊपर जा चुका है। तो बहुत ही अच्छा कंपनी है, बहुत ही अच्छा लोकेशन अपनी दी है, तो वीबीएल को आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। Then ये टाइटन कंपनी एंड इधर पे इन्होंने टोटल 30 शेयर परचेस किया है 1930 के लेवल पे। अगेन बहुत अच्छा लेवल है, 35% का प्रॉफिट इनको मिल रहा है एंड इन्वेस्टमेंट वैल्यू अभी बन चुका है 78,000 के ऊपर। बहुत अच्छा, बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है टाटा की, आप कह सकते हो one of the best company में है यहाँ पे टाइटन कंपनी। एंड आगे ये कंपनी और भी एक्सपांड करेगा तो प्रॉफिट इधर से और भी बनाया जा सकता है, क्योंकि इंडिया में तो अपॉर्चुनिटी काफ़ी एंड कंपनी अभी इंटरनेशनल मार्केट के ऊपर भी फोकस बहुत कर रहा है। Then ICICI bank 100 quantity इनके पास है, 22% का प्रॉफिट इनको हो रहा है एंड 72,000 का इन्वेस्टमेंट है, 88,000 के ऊपर अभी इन्वेस्टमेंट वैल्यू जा चुका है। ICICI bank is a very good company and very strong company जो कि काफ़ी रीजनेबल प्राइस में इस टाइम में ट्रेड हो रहा है, तो इस कंपनी को भी लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए। Then है बजाज फाइनेंस, इधर पे 17% यानी कि 17% का प्रॉफिट हो रहा है एंड इन्वेस्टमेंट वैल्यू 3 लाख के ऊपर जा चुका है। कंपनी अगेन बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड बहुत अच्छा है एंड क्वालिटी कंपनी है एंड ग्रोथ अगर देखेंगे तो काफ़ी एग्रेसिव टाइप का देखने को मिलता है स्टिल इतना बड़ा बनने के बाद भी। तो बजाज फाइनेंस को होल्ड कर सकते हो आप एंड इनका जो सुपर ऐप है अगर वो सक्सेसफुल रह जाता है तो डिजिटल के थ्रू काफ़ी ग्रोथ आने वाला है। Next company Asian Paint and 48 share इनके पास है, टोटल 15% का प्रॉफिट हो रहा है, वन लाख सिक्सटी टू थाउजेंड के ऊपर इन्वेस्टमेंट वैल्यू जा चुका है। कंपनी बहुत अच्छा है, बहुत स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट है, तो एशियन पेंट को ज़रूर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने की कोशिश कीजिए।
Then Reliance Industries 40 quantity इनके पास है, 9% का प्रॉफिट है, इन्वेस्टमेंट वैल्यू एक लाख के ऊपर। अगेन बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड कंपनी ने बताया कि ग्रीन एनर्जी से जो ग्रोथ है वो बहुत ही फास्ट आएगा एंड साथ ही साथ कंपनी बहुत ज़्यादा जो कैपेक्स है वो करने वाले इनके जियो के बिजनेस में, इनके रिटेल के बिजनेस में एंड ऑयल के बिजनेस में भी, जो ओ टू सी बिजनेस है वहाँ पे भी। तो रिलायंस को लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो, काइंड ऑफ डिफेंसिव स्टॉक आप रिलायंस को कह सकते हो। Then है पॉलीकैब 50 क्वांटिटी इनके पास है, साढ़े आठ परसेंट का प्रॉफिट, इन्वेस्टमेंट वैल्यू 1.2 लाख के ऊपर जा चुका है। कंपनी अच्छा है, ग्रोइंग है एंड मार्केट लीडर है। नेक्स्ट इनके पास है H P adhesives and 70 quantity इनके पास है, सात परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, 32,000 का इन्वेस्टमेंट वैल्यू। अभी एच पी एडिसिव्स की अगर बात करें तो कंपनी का सेल्स ग्रोइंग है, रेवेन्यू ग्रोइंग है, बट कहीं ना कहीं पे मुझे वैल्यूएशन थोड़ा हाई ज़रूर लगता है क्योंकि 106 का पीई रेशियो इसका एंड इससे सस्ते वैल्यूएशन पे भी आपको कंपनीज मिल जाएंगे। ऑल्दो कंपनी का जून क्वार्टर का रिजल्ट बहुत ही बढ़िया था, बहुत बड़ा ग्रोथ कंपनी ने पोस्ट किया था, तो थोड़ा सा वेट एंड वॉच आप कर सकते हो कि इतना हाई वैल्यू इसको मिल क्यों रहा है एंड क्या आगे आने वाले टाइम में इसके वैल्यूएशन में गिरावट होगा या नहीं, तो वो आप थोड़ा वेट एंड वॉच कर सकते हो। Then Avenue Supermart and DMart में छः साढ़े छः परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, इन्वेस्टमेंट वैल्यू 2.8 लाख के ऊपर है। तो डीमार्ट ये जो कंपनी है बहुत अच्छा है, बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड आगे भी एक्सपेक्टेड है कि ग्रोथ बरकरार रहेगा क्योंकि सीईओ ने खुद बोला कि 20 साल तक रिलायंस रिटेल, एवेन्यू सुपरमार्ट ये दोनों जो है वो खुद से कंपटीशन करने के बजाय 20 साल में आराम से ग्रो कर सकते हैं क्योंकि मार्केट अपॉर्चुनिटी इंडिया में इतना बड़ा है। Then S B I card 124 share इनके पास है, 2.4% का प्रॉफिट, इन्वेस्टमेंट वैल्यू 1.1 लाख के ऊपर। कंपनी अच्छा है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, साउंड कंपनी है, तो होल्ड आप कर सकते हो एस बी I card को। Then है एल एन टी इन्फोटेक, 10 क्वांटिटी इनके पास है, अभी कोई प्रॉफिट नहीं है, 46,000 का अभी इन्वेस्टमेंट वैल्यू है। कंपनी अच्छा है, कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग है, ग्रोथ काफ़ी अच्छा आ रहा है। इस टाइम में आईटी सेक्टर में प्रॉब्लम थोड़ा ज़रूर चल रहा है, थोड़ा हेडविंड है एट्रिशन की वजह से, बट वो भी एट्रिशन रेट नेक्स्ट क्वार्टर से कम होने का बहुत हाई पॉसिबिलिटी इस टाइम पे। तो एल टी I को आप लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर होल्ड करने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट इनके पास है लैटिन व्यू एंड इधर पे 3% का लॉस हो रहा है एंड 18,400 का इन्वेस्टमेंट वैल्यू। कंपनी अच्छा है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है एंड वैल्यूएशन थोड़ा हाई ज़रूर है बट ग्रोइंग कंपनी है। एंड कंपनी ने बोला भी है दैट पहले इनको जो ऑर्डर्स मिलते थे वो 0.5 मिलियन डॉलर के होते थे, फिर 0.4 मिलियन डॉलर के होते थे, बट अभी 1-2 मिलियन डॉलर के भी ऑर्डर कंपनी को मिल रहा है। तो ऑर्डर साइज बड़ा बन रहा है जिससे पता चलता है कि कंपनी काफ़ी कैपेबल है एंड काफ़ी अच्छा कर रहा है, तो होल्ड किया जा सकता है। Then है एल्कल एमाइन एंड साढ़े तीन परसेंट का लॉस है एंड इन्वेस्टमेंट वैल्यू है 62,000 का। कंपनी अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, होल्ड आप कर सकते हो क्योंकि ऐसा बताया जा रहा है कि जो ग्रोथ है वो फार्मा में एफ एम सी जी में तो रहने ही वाला है एंड उसको जो रॉ मेटल है वो सप्लाई करता है एल्काइल अमाइंस एंड जो एलिफेटिक एमीन है वहाँ पे मार्केट लीडर है कंपनी, तो होल्ड किया जा सकता है। Then है Berger paint one one fifty share इनके पास है, साढ़े छः परसेंट का लॉस है, इन्वेस्टमेंट वैल्यू है 1 लाख का। कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है एंड ग्रोइंग कंपनी कंसिस्टेंट है, तो आप बिना रिस्क लिए बर्जर पेंट को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो।
Then हैप्पीएस्ट माइंड 105 क्वांटिटी इनके पास है, 11% का लॉस है, इन्वेस्टमेंट वैल्यू जो है वो 1.8 लाख का बन चुका है। तो कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है बहुत ही अच्छा है एंड ग्रोइंग कंपनी, मैनेजमेंट भी अच्छा है, तो हैप्पीएस्ट माइंड को होल्ड करना चाहिए। देन है जुबिलेंट फूड एंड 11% का लॉस हो रहा है, 1.48 लाख का इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है। कंपनी ये भी अच्छा है एंड ग्रोथ इस सेक्टर में भी काफ़ी आने वाला है क्यूएसएस सेक्टर में एंड काफ़ी टाइम से इस कंपनी ने का कोई रिटर्न नहीं दिया है, बट जुबिलेंट फूड का लॉन्ग टर्म का चार्ट अगर देखेंगे तो ओवरऑल अच्छा आपको देखने को मिलेगा। एक्सपांशन चल रहा है बिजनेस में, तो होल्ड आप इसको कर सकते हो। देन इन्फोएज 33 क्वांटिटी इनके पास है एंड 1.6 लाख का इन्वेस्टमेंट है, 11% का लॉस हो रहा है। कंपनी ये अच्छा है एंड मैनेजमेंट भी अच्छा है, तो इन्फोएज को भी आप होल्ड कर सकते हो। देन इनके पास है प्रिंस पाइप एंड इधर पे 162 क्वांटिटी इनके पास है, 12% का लॉस है एंड, uh, अभी इन्वेस्टमेंट वैल्यू 95,000 का है। तो एक कंपनी अच्छा है, स्मॉल कैप है बट, uh, यहाँ पे ग्रोइंग कंपनी है, वैल्यूएशन भी रिजनेबल है, एस्ट्रल से काफ़ी कम है, तो प्रिंस पाइप को भी होल्ड किया जा सकता है। देन है इन्फोसिस एंड इधर पे 65 क्वांटिटी इनके पास है एंड 12% का अभी तो लॉस है एंड इन्वेस्टमेंट वैल्यू 97,000 का है, बट कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है एंड ग्रोइंग कंपनी है, तो इन्फोसिस को होल्ड आप कर सकते हो फॉर लॉन्ग टर्म। देन है सोना B L W and 120 quantity इनके पास है, 12 या 13% का लॉस है, 71,000 का इन्वेस्टमेंट इन्होंने की है। कंपनी ये भी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है एंड जैसे कि आज सुबह एक वीडियो भी हमने पोस्ट किया है मेन चैनल पे एंड वहाँ पे भी हमने ये भी बताया, सेम चीज़ रिपीट किया दैट कंपनी को यहाँ पे ईवी से आने वाला जो रेवेन्यू है वो कंटिन्यूसली बढ़ता जा रहा है। 2019 में जो 1% था जो कि आज के दिन 28% पे जा चुका है एंड 4-5 साल के अंदर वो 50% पे जाएगा। तो आप कह सकते हो कि ईवी से इतना बड़ा रेवेन्यू अगर आएगा एंड क्योंकि ईवी में ग्रोथ बहुत फास्ट आ सकता है तो कंपनी भी बहुत फास्ट ग्रो कर सकता है, तो होल्ड किया जा सकता है। देन रोजारी बायोटेक एंड 30 क्वांटिटी इनके पास है, 13% का हो रहा है इनको लॉस एंड इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है 34,000 का। अभी काफ़ी टाइम से कोई रिटर्न नहीं दिया है कंपनी ने, बट अगर देखा जाए तो टेक्सटाइल केमिकल के अंदर कंपनी मार्केट लीडर है, तो होल्ड किया जा सकता है क्योंकि it is a growing company. Then Relaxo footwear 133 quantity इनके पास है, 14% का हो रहा है इनको लॉस एंड 1.5 लाख का इन्वेस्टमेंट इन्होंने की है। अभी फुटवेयर सेक्टर जो, जो रिटेल वाला मार्केट है वो इंडिया में काफ़ी लंबे टाइम के लिए ग्रो कर सकता है, जिस वजह से इनको जो बाजार है वो भी हाई वैल्यूएशन प्रोवाइड कर सक करता है, तो इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। देन है डिवीज लैब 24 क्वांटिटी है एंड ऑलमोस्ट 15% का लॉस है, 1 लाख का इन्वेस्टमेंट इन्होंने की है। डिवीज फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, एपीआई वाला कंपनी है एंड जो चाइना प्लस वन मूवमेंट चल रहा है इस टाइम में, यहाँ पे जो यूएस है, यूएस चाइना का रिलेशन उतना अच्छा नहीं है, तो उसका डायरेक्ट बेनिफिट जो है वो इंडिया को मिलेगा एंड इंडिया में डिवीज जैसे कंपनी को मिलेगा, क्योंकि डिवीज का रिलेशन यूएस के जो टॉप 6 फार्मा कंपनीज है उनके साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, तो डिवीज को आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। देन सिगाची इंडस्ट्रीज 92 क्वांटिटी इनके पास है, 18% का लॉस है, 32,000 का छोटा एंड कंट्रोल में इनका एलोकेशन। ओके, तो कंपनी अच्छा है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है।
क्योंकि माइक्रो कैप्स के अंदर नॉर्मली ऐसे कंपनीज नहीं मिलते जहाँ पे एक कंसिस्टेंट ग्रोथ हमको देखने को मिलता है रेवेन्यू में, प्रॉफिट में, एंड जो मार्जिन है वो भी काइंड ऑफ सस्टेनेबल देखने को मिलता है। तो सिगाची को आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। Then है doctor Lal path labs and 43 quantity इनके पास है, 18% का हो रहा है इनको लॉस एंड 1.3 लाख का Investment इन्होंने की है। डॉक्टर लाल पैथ लैब्स एक बहुत अच्छा कंपनी है एंड कोविड से पहले अगर देखेंगे तो कंसिस्टेंसी इनके प्रॉफिट में, रेवेन्यू में देखने को मिला था। कोविड के टाइम पे जो फ़ायदा कंपनी को बहुत मिला था वन टाइम, वो फ़ायदा अभी नहीं मिल रहा है, जिस वजह से ग्रोथ वैसा आपको नहीं मिलेगा क्योंकि हाई बेस बन गया था एक साल डेढ़ साल पहले। बट कंपनी अच्छा है एंड स्टिल ग्रोइंग कंपनी है। एंड जो सेक्टर है, सेक्टर में एक तो आप कह सकते हो एक साइड में कंपटीशन काफ़ी है क्योंकि अदानी एंटर करेगा, टाटा वन एम सी एंटर कर चुका है। सेक्टर में अपॉर्चुनिटी भी बहुत है क्योंकि 85% मार्केट शेयर अनऑर्गेनाइज्ड प्लेयर के पास है। तो कंपनी अच्छा है बट ट्रैक करते रहना चाहिए। एंड चाहो तो डॉक्टर लाल पैथ लैब के साथ आप टारसन्स को भी ट्रैक कर सकते हो जो कि इसी सेक्टर का प्रॉक्सी प्ले है। एंड डॉक्टर लाल पैथ लैब को जो प्रोडक्ट वगैरह है टेस्टिंग के लिए जो लगता है वो जो टारसन्स प्रोडक्ट है वो सप्लाई करता है, तो उसको भी आप ट्रैक ज़रूर कर सकते हो क्योंकि प्रॉक्सी कंपनी के साथ जाएंगे तो जो उस सेक्टर का मेन सेक्टर का वोलाटिलिटी है वो काफ़ी कम हो जाता है। For example real estate sector का जो प्रॉक्सी कंपनीज है वो बिल्डिंग मेटल वाले कंपनीज है। फॉर एग्जांपल आपके पास यहाँ पे एशियन पेंट है, बर्जर पेंट है, तो ये वाले जो है पॉलीकैब जो है ये आप कह सकते हो प्रॉक्सी कंपनी से रियल एस्टेट मार्केट का। देने कैम्स 37 क्वांटिटी इनके पास है, 19% का लॉस हो रहा है, 1 लाख का Investment किया था बट कंपनी अच्छा है। अगर आप देखेंगे इस टाइम में एमसी कंपनीज का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है बट स्टिल 18% से ग्रो किया है इनका जो रेवेन्यू है जो उनके क्वार्टर में, तो अच्छा कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए अगर रखना चाहते हो तो रख सकते हो। Then HCL technologies and इधर पे इन्होंने Investment किया 30,000 का, 19% का लॉस हो रहा है। तो मेरे हिसाब से ऑलरेडी क्योंकि आप इन्फोसिस में इन्वेस्टेड हो तो वो Investment ही आप कंटिन्यू कर सकते हो एंड नंबर ऑफ स्टॉक्स को थोड़ा कट डाउन करके 25 तक ला पाते हो आप तो अच्छा रहेगा। Then Equitas small finance bank and इधर पे 24,000 का Investment है, 24% का लॉस इनको हो रहा है। तो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक एक अच्छा कंपनी है एंड वैल्यूएशन काफ़ी रिजनेबल है, ग्रोइंग कंपनी है। बट जो रिसेंटली एक नेगेटिव अपडेट आया है वो इनके सीईओ के रिलेटेड है कि वो यहाँ पे रिजाइन कर देंगे कंपनी से। हालांकि उन्होंने बताया कि जब तक उनके सक्सेसर नहीं मिलते यानी कि उनके जैसा कोई नहीं मिलता है तो तब तक वो कंटिन्यू करेंगे। बट हाँ, ये एक नेगेटिव पॉइंट ज़रूर है क्योंकि उनके ऊपर भरोसा करके बहुत सारे लोगों ने Investment किया था। जब बैंक की बात आती है तो मैनेजमेंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है वहाँ पे। तो इन्हें ग्लैंड फार्मा 20 क्वांटिटी इनके पास है, 66,000 का Investment है, 28% का हो रहा है इनको लॉस। ग्लैंड फार्मा भी अच्छा है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है एंड ग्रोइंग कंपनी है, तो इसको भी होल्ड किया जा सकता है। बट अगेन फार्मा जो यहाँ पे सेक्टर है वहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि कंपनीज जो है वो कहाँ पे काम करता है, एपीआईज में, जेनेरिक्स में, वहाँ पे कहाँ पे काम करता है, क्योंकि जेनेरिक्स में कंपटीशन काफ़ी होता है, वो पॉइंट आपको ज़रूर देखना चाहिए। बाकी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है।
तो दोस्तों ये था इनका पूरा Portfolio. तो आपको ये Portfolio कैसा लगा एंड आपके हिसाब से Portfolio में क्या कुछ चेंजेस करना चाहिए आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। मेरे हिसाब से आपने जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग वाली कंपनीज में निवेश किया वहाँ पे ज़्यादा एलोकेशन प्रोवाइड की है तो वो काम बहुत अच्छा आपने की है। एंड जो लार्ज कैप वाले कंपनीज है, जो बजाज फाइनेंस, टाइटन जैसे कंपनीज है, इधर पे आप ज़्यादा से ज़्यादा एलोकेशन देने की कोशिश कीजिए तो ऑटोमेटिकली आपका Portfolio काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाएगा। बाकी आपके Portfolio में I think astral नहीं है तो एस्ट्रल को भी पिक करने के बारे में आप सोच सकते हो, उसको स्टडी कर लेना पहले आप, तो एस्ट्रल को आप स्टडी कीजिए। बाकी पिडिलाइट I think नहीं है तो पिडिलाइट को भी आप स्टडी कर सकते हो। तो ये स्ट्रॉन्ग वाली कंपनीज है, ओके, मार्केट लीडर वाले कंपनीज है एंड स्टिल ग्रोइंग है ना, ग्रोथ अपॉर्चुनिटी आगे भी बहुत है, तो पिडिलाइट को आप स्टडी कर सकते हो। दीपक नाइट्रेट एक बहुत अच्छा केमिकल कंपनी है एंड और भी स्टॉक्स ऐड करना है ऐसा ज़रूरी नहीं है, आप चाहो तो किसी कंपनी के साथ रिप्लेस कर सकते हो जो आपके Portfolio में है। एंड फॉर एग्जांपल मान लो कि रोजारी बायोटेक एक केमिकल कंपनी आपके पास है, उससे बेटर ग्रोथ अगर आपको दीपक नाइट्रेट में देखने को मिलता है, उससे बेटर जो मैनेजमेंट है वो अगर आपको दीपक नाइट्रेट में देखने को मिलता है एंड उसका यहाँ पे उससे कम वैल्यूएशन दीपक नाइट्रेट में मिलता है तो रिप्लेस कर सकते हो आप, ओके। तो ऐसे करके डिसीजन बना सकते हो, मैं जस्ट आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ। एंड दीपक नाइट्रेट एक अच्छा कंपनी, उसको आप स्टडी कर सकते हो, बाकी अच्छे कंपनीज ऑलरेडी आपके Portfolio में है, ओके। चलिए अभी देख लेते हैं कि लॉन्ग रन में ये अपने Portfolio के थ्रू कितना वेल्थ क्रिएट कर सकते। तो टोटल Investment हमने लिया है 28 लाख का, 18% का एवरेज रिटर्न अगर इनको मिलता है इस Portfolio के ऊपर, जो कि जो large cap and strong consistent companies है उन्होंने प्रोवाइड की है एंड उतने रेट से ग्रो भी कर रहा है। तो नंबर ऑफ स्टॉक्स को थोड़ा कट डाउन कर सकते हो, ये जो रिटर्न इसको यहाँ पे बनाने के लिए या इससे ज़्यादा रिटर्न बनाने के लिए एंड 25 तक लाएंगे या उसके नीचे लाएंगे तो आपके लिए ही वो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि 29 स्टॉक्स को ट्रैक करना एक इंडिविजुअल के लिए काफ़ी मुश्किल काम बन जाता है। एंड अगर 10 साल के लिए होल्ड करते हैं अपने Portfolio को तो आफ्टर 10 इयर्स ये जो करेंट Investment है इसके थ्रू 1.47 करोड़ का वेल्थ आप क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि इन्होंने बताया कि 30 लाख का और भी ये Investment करेंगे नेक्स्ट 2 साल के अंदर, तो इसको हम कर देते 58 लाख एंड मान लेते कि 2 साल में इस Portfolio में कोई प्रॉफिट नहीं बनेगा, ओके, एकदम कंजर्वेटिव होके हम चल रहे हैं। एंड 10 साल की जगह इसको कर देंगे 8 साल, तो आफ्टर 8 इयर्स जो टोटल कॉर्पस ये क्रिएट कर सकते हैं इस Portfolio के थ्रू वो होगा 2.18 करोड़, अगेन 18% का एवरेज रिटर्न। एंड हम मानकर चल रहे हैं कि इस करंट Portfolio में 2 साल में आपको कोई रिटर्न बनेगा नहीं, ओके। तो आप इतना वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं after eight years, but stock market में जो वेल्थ है वो 10 साल के बाद से क्रिएट होना स्टार्ट होता है, कंपाउंडिंग का मैजिक 10 साल के बाद से देखने को मिलता है। तो ये जो 2 करोड़ है तो ये 4 साल के बाद, नेक्स्ट 4 साल के बाद 4 करोड़ का हो जाएगा, उसके 4 साल के बाद 8 करोड़ का हो जाएगा। तो ऐसे करके कंपाउंडिंग काम करता है।
तो दोस्तों ये था आज का हमारा Portfolio Review का वीडियो। आपको कम इनका Portfolio कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा जो प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.